हेलो uh, यार एक बार एक नई एल्गोरिथम पढ़ते हैं the multi level feedback queue algorithm ठीक है जो multi level feedback queue algorithm है ये थोड़ी सी अपग्रेडेशन है मल्टी लेवल क्यू एल्गोरिथम की। मतलब जो हमारी मल्टी लेवल क्यू एल्गोरिथम थी ना I hope you remember it ठीक है उसके अंदर कुछ हमने बहुत अर्जेंट एडिशंस करे तो हमारी क्या बन गई multi level feedback queue algorithm. क्यू में multi level feedback queue algorithm की नीड पड़ी और ये है क्या, उसको समझने के लिए पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि मल्टी लेवल क्यू में प्रॉब्लम क्या थी। अब देखो जो मल्टी लेवल क्यू एल्गोरिथम थी उसमें क्या था कि हमारे पास ना बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट क्यूज होती थी और हर क्यू के ऊपर हम ना डिफरेंट एल्गोरिथम लगा सकते थे। हम नंबर ऑफ क्यूज भी खुद डिसाइड कर सकते थे, ठीक है, और इनके ऊपर डिफरेंट डिफरेंट एल्गोरिथम लगा सकते थे। लेट सपोज यहाँ पे हमने एफ सी एफ एस लगा लिया, यहाँ पे हमने राउंड रॉबिन लगा लिया, या फिर हमें यहाँ पे एस जे एफ लगा लिया।
Thank you for choosing to uh, consume our content on our YouTube channel. But what I want to say is uh, this content can be better consumed if you consume it on nados.io, because programming is a doing activity. So if you, you, you really want to learn it, you have to code the questions. And on Nados, besides videos, we have these questions and we have MCQs, FAQs, hint videos, and a lot more. We, we also have this career tab where, where you can apply to amazing companies. Intuit is hiring via City Mall is, Verse Innovation is, HackerEarth is also hiring via us, and uh, the new ones are Country Delight and MobiKwik. So, so to apply to these companies and to consume the content in proper manner, nados.io is the place. And to help you more, we have this community tab where you can ask your doubts, and we hold regular contests in our compete tab. So YouTube is a very passive way of consuming this content. Come and consume this content on nados.io. Thank you.
S J F तो चलो लग नहीं सकती क्योंकि इसमें तो बर्स्ट टाइम प्रेडिक्शन हमारे लिए मुश्किल है। तो लेट सपोज यहाँ पे भी राउंड रॉबिन लगा लिया। हम ना डिफरेंट डिफरेंट क्यूज बना लेते थे और हर क्यू का ना एक पर्पस होता था। जैसे कि मैं यहाँ पे बोलता हूँ कि आ, मेरे सिस्टम कॉल्स आएंगी, ठीक है, यहाँ पे मेरे पास इंटरैक्टिव प्रोसेसेस आएंगे, ठीक है। तो ऐसे हम अलग अलग रोल्स असाइन कर सकते हैं अपनी क्यूज को और वो वाली प्रोसेसेस उस एल्गोरिथम के हिसाब से इंप्लीमेंट होती थी। अब इसका फायदा क्या होता था कि हर क्यू की ना प्रायोरिटी होती थी। ऊपर से हम हाई प्रायोरिटी से स्टार्ट करते थे और नीचे मूव करते वक्त जो हमारी प्रायोरिटीज होती थी हमारी लो प्रायोरिटीज होती थी, ठीक है। अब जैसे कि अगर मैं एग्जांपल लूँ, जो इंटरैक्टिव प्रोसेस है।
उसको हम राउंड रॉबिन दे रहे हैं, ठीक है। राउंड रॉबिन का मतलब, इंटरैक्टिव प्रोसेस का मतलब क्या होता है, जो जिसको, जिसके अंदर यूजर को बार बार इनपुट लेनी है, उसको ज्यादा कम से कम वेट करना है। तो राउंड रॉबिन क्या इंश्योर करेगा कि जितने भी प्रोसेस आ रहे हैं उनके ऊपर थोड़ा थोड़ा काम होता रहे, ठीक है। पूरे पूरे प्रोसेस को कंप्लीट करने की जरूरत नहीं है, बीच बीच में कुछ टाइम स्लाइस के बाद, कुछ टाइम क्वांटम के बाद वो रिपीट होता रहे ताकि इंटरैक्टिवनेस बनी रहे। तो हम ना अपने पर्पस के हिसाब से अपनी एल्गोरिथम डिसाइड करते थे और, और हर एक क्यू के ऊपर हम कस्टमाइज एल्गोरिथम लगा सकते थे। ये बोला था मल्टी लेवल क्यू ने। अब मल्टी लेवल क्यू में प्रॉब्लम, प्रॉब्लम ये है कि जैसे लेट सपोज जो हाई प्रायोरिटी क्यू है, मतलब जो अगर कोई प्रोसेस मेरे पास सबसे ऊपर आएगा ना हाई प्रायोरिटी क्यू में, सबसे पहले हाई प्रायोरिटी क्यू वाले प्रोसेस को मौका मिलेगा। उसके बाद अगर हाई प्राय-, अगर जो हमारी हायर प्रायोरिटी वाली क्यू है उसके सारे के सारे प्रोसेस फिनिश हो जाएंगे, तब हम नीचे वाली क्यू पे मूव करते थे, ठीक है। अब इसमें प्रॉब्लम क्या है कि मान लो अगर हमारे पास बार बार हायर प्रायोरिटी प्रोसेस आ रहा है तो नीचे हमारे पास स्टारवेशन पॉसिबल है। ऐसा हो सकता है कि नीचे वाले जो लोअर प्रायोरिटी प्रोसेस में टास्क पड़े हैं, प्रोसेस पड़े हैं, उनको कभी मौका मिले ही ना, स्टारवेशन हो जाए, ठीक है। तो स्टारवेशन को बचाने के लिए, ठीक है, उन्होंने मल्टी लेवल क्यू से अपग्रेड करके एक नई एल्गोरिथम बनाई, multi level feedback queue algorithm. अब इसमें फीडबैक का मतलब क्या है? फीडबैक का मतलब क्या है? इसमें ना आपके टाइम के हिसाब से काम होता है। जैसे कि अगर मैं एग्जांपल लेता हूँ, जो multi level feedback queue algorithm होती है ना, वो ये कहती है कि अगर मान लो मेरा कोई प्रोसेस है, ठीक है, जिसको सीपीयू टाइम रिक्वायरमेंट, जो सीपीयू टाइम, जिसकी सीपीयू टाइम रिक्वायरमेंट क्या है, बहुत ज्यादा, ठीक है, हाई है, ठीक है, तो वो ये कंक्लूजन बोलता है कि इस जो प्रोसेस है, move that process, move the process that, that नहीं प्रोसेस टू लो प्रायोरिटी। ये हम क्यों करते हैं, जैसे मान लो कोई प्रोसेस आता है जिसको हायर बहुत ज्यादा सीपीयू टाइम चाहिए, तो क्या करेंगे, उस प्रोसेस को हम लो प्रायोरिटी में मूव कर देंगे। जैसे कि ऐसे, उसी तरीके से समझ लो कि इसकी प्रायोरिटी ज्यादा है और जैसे जैसे नीचे मूव कर रहे हैं उसकी प्रायोरिटी क्या है, लो है, ठीक है। अगर काम मेरा इसी प्रायोरिटी के अंदर खत्म हो गया, मतलब इसी क्यू के अंदर खत्म हो गया तो ठीक है, नहीं तो कुछ टाइम के बाद क्या होगा, उसी प्रोसेस को हम हायर प्रायोरिटी से लोअर प्रायोरिटी में मूव कर देंगे, ताकि ऐसा ना हो कि एक ही एक ही प्रोसेस को बहुत ज्यादा टाइम मिल रहा है। इससे हमारा कॉन्वॉय इफेक्ट बचेगा। क्या बचेगा, कॉन्वॉय इफेक्ट, ठीक है, एज वेल एज स्टारवेशन। दूसरी चीज जो हमारा multi level feedback queue algorithm ये कहता है, multi level feedback queue algorithm ये कहता है कि मान लो हमारा कोई ऐसा प्रोसेस हुआ जो ऑलरेडी वेट कर रहा है, सॉरी ऑलरेडी जो उसका वेट कर रहा है वो वेट कर रहा है लोअर प्रायोरिटी क्यू में, लोअर प्रायोरिटी क्यू नहीं, सॉरी लोअर क्यू में, लोअर प्रायोरिटी क्यू में। तो क्या करना है, उस प्रोसेस को मूव कर दो, move that process to higher priority queue. अब ये चीज इंपॉर्टेंट है, move that process to higher priority. अब इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, मान लो मेरे पास जो क्यूज थी उसके अंदर हायर प्रायोरिटी प्रोसेस बार बार आई जा रहा है, बार बार आई जा रहा है। अब multi level feedback queue algorithm क्या करती है, वो ना एजिंग पे डिपेंड करती है। एजिंग का मतलब जैसे मान लो मेरे पास कोई ऐसा प्रोसेस है जो लोअर प्रायोरिटी क्यू में पड़ा हुआ है, जिसकी प्रायोरिटी कम है, पर उसे बहुत टाइम हो गया वेट करे हुए, तो क्या करेंगे हम ना उस प्रोसेस की प्रायोरिटी बढ़ा देंगे। प्रायोरिटी बढ़ाने का मतलब उस प्रोसेस को हम नीचे वाली क्यू से ऊपर वाली क्यू में मूव कर देते हैं, उसकी हम प्रायोरिटी बढ़ा देते हैं ताकि क्या बच सके, प्रिवेंट्स स्टार्वेशन। जो प्रॉब्लम थी, जो प्रॉब्लम थी मल्टी लेवल क्यू में कि बार बार हायर प्रायोरिटी प्रोसेस आता जा रहा है, तो जो लोअर प्रायोरिटी क्यू के अंदर हमारे पास प्रोसेस पड़े उनको टाइम नहीं मिल रहा था, इसने उसे सॉल्व कर दिया। ठीक है, तो multi level feedback queue algorithm ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, एक्चुअली में जस्ट एक अपग्रेडेशन है मल्टी लेवल क्यू एल्गोरिथम की। मल्टी लेवल क्यू एल्गोरिथम के अंदर हमने एजिंग का कंसेप्ट इंट्रोड्यूस कर दिया, तो वो multi level feedback queue algorithm बन गई। ये काफी बेटर है, इसके अंदर आपकी स्टार्वेशन प्रिवेंट करी जा सकती है, आपकी कॉन्वॉय इफेक्ट प्रिवेंट किया जा सकता है, क्योंकि जैसे कि यहाँ पे देखो पहला पॉइंट कॉन्वॉय इफेक्ट के लिए बहुत अच्छा है। जैसे मान लो सीपीयू टाइम में जो मेरा पहले प्रोसेस आया वो लेट सपोज 40 बर्स्ट टाइम मांग रहा था, उसके बाद वाले प्रोसेस बहुत कम कम टाइम मांग रहे हैं, तो इसको वो पूरा का पूरा एग्जीक्यूट नहीं करता। अगर उसका सीपीयू, सीपीयू टाइम रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा है तो उसको लोअर प्रायोरिटी में मूव कर देते हैं प्रोसेस करने के, थोड़ा सा प्रोसेस करने के बाद, ताकि बाकियों को भी मौका मिल सके। तो इसमें स्टार्वेशन और कॉन्वॉय इफेक्ट हमारे बच जाते हैं। ठीक है, अल्टीमेटली ले दे के कंक्लूजन यही है कि multi level feedback queue algorithm is an upgradation to multi level queue algorithm by implementing ageing. उसमें एजिंग का कंसेप्ट इंट्रोड्यूस हो जाता है। ठीक है, जो multi level feedback queue algorithm है वो किस के बेसिस पे डिटरमिन करी जाती है कि वो अच्छी है कि बेकार है, उसके अंदर नंबर ऑफ क्यूज कितनी है। ठीक है, जो आप एल्गोरिथम जिस बेसिस पे आप डिसाइड कर रहे हो कि हमारा प्रोसेस की प्रायोरिटी कम होनी चाहिए ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है, आप कौन किस टाइप की एल्गोरिथम यूज कर रहे हो, तो इन सब चीज, इन सब चीजों के ऊपर multi level feedback queue algorithm की, आ, की ऑप्टिमाइजेशन डिपेंड करती है, वो कितना अच्छा बिहेव करेगी। ठीक है, तो आई होप कि multi level feedback queue algorithm आप सबको क्लियर है, इसको रिलेट कर पा रहे हो मल्टी लेवल क्यू एल्गोरिथम की प्रॉब्लम के साथ, उसका सॉल्यूशन है ये। ठीक है, तो I hope this concept is clear to you. ठीक है, and let us meet in the new concept. Thank you.